कक्षा 10 के लिए उर्दू की ध्वनी पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग 2 सबक अलताफ हुसेन हाली मौलाना अलताफ हुसेन हाली पानीपत में पैदा हुए इल्म की तलब और शेरो सुखन का जौख उन्हें देहली लाया यहां उन्होंने नवाब मुस्तफा खान शेफता और मिर्जा गालिब जैसी शक्सियतों से फैज हासिल किया गालिब और शेफता के इंतकाल के बाद हाली लाहर चले गए और अंग्रेजी हकूमत के मुलाजिम हो गए लाहर में मुहमद हुसेन आजाद के साथ मिलकर डबल्यू जी लाइट्स और दूसरे अंग्रेज अफसरों के तावन से उन्होंने अर्दू में जदीद नजम की बुनियाद डाली अर्दू की सवान अदब में हाली की हयात साथी 1886 में यादगार गालिब 1897 में और हयात जावेद 1901 में शाया हुई उनकी शायरी में इसलाह का पहलू नुमाया है उनकी तवील नजमों में मदू जजज इसलाम जो आम तोर पर मसद्द से हाली के नाम से मशूर है और मुनाजात बेवा एहम है हाली का मुकदमा अर्दू तनकीद में एक तारीखी एहमियत रखता है उन्होंने शायरी के अखलाकी और इसलाही पहलूमों पर जोर दिया है और इसी नुकते नजर से अर्दू शायरी का तनकीदी जाइजा लिया है हाली का शुमार सरसयत के खास रफीकों में होता है सरस्यत का बच्चपन मौला नाखाली की किताब हयात जावेद से माखूज है सरस्यत के खानदान का हाल जिस कदर हमने लिखा है शायद नाजरीने किताब उसको कदर जरूरत से ज्यादा खयाल करें लेकिन बायोग्रैफी का असल मकसद जो हीरो के अखलाक औ आदात औ खयालात का दुनिया पर रोशन करना है वो उस वक्त तक पूरा नहीं हो सकता जब तक ये ना कहा जाए कि हीरो में अखलाक औ आदात और खयालात कहा से आए और उनकी बन्याद उसमें क्यों कर पड़ी इनसान में कुछ खसलतें जबली होती है जो आबा औ अजदात से बत और मीरास के उसको पहुँचती है और ज्यादतर वो अखलाक औ आदात होते हैं जो बच्पन में नामालूम तोर पर वो अपने खानदान की सोसाइटी से इक्तिसाब करता है और जो रफ़ता रफ़ता उस दरजे तक पहुँच जाते हैं जिसकी निस्बत हदीस में आया है कि पहाड अपनी जगा से टल जाए तो टल जाए लेकिन आदमी अपनी जबलत से नहीं टल सकता पस हीरो के खानदान का हाल जिसमें वो पैदा हुआ और उस सोसाइटी का हाल जिसमें उसने नशो नुमा पाई दरहकिकत हीरो के अखलाक औ आदात पर एक ऐसी रोशनी डालता है जिसके बाद किसी और सुबूत के पेश करने की चंदा जरूरत बाकी नहीं रहती सरसेयत के पैदा होने से पहले उनकी बहन सफियतन निसा और उनके भाई सेयद महम्मद खान पैदा हो चुके थे सेयद महम्मद खान के पैदा होने की उनको बहुत खुशी हुई चंद महीने पहले उनके मामू नवाब जैनुलाबदीन खान के यहां एक लड़का पैदा हुआ था जिसका नाम हातिम अली खान रखा था सरसेयत को अवल हातिम अली खान की वालदा ने दूद पिलाया और फिर खुद सरसेयत की वालदा ने वो अपने खानदान के अक्सर बच्चों के निस्बत ज्यादा कवी और तवाना और हातपाउं से तंदरुस्त पैदा हुए थे सरसेयत के बयान से मालूम होता था कि उनके बच्चपन में जिसमानी सेहत और फिजिकल काबलियत के सिवा कोई ऐसी खुसूसियत जिससे उनके बच्चपन को मामूली लड़कों के बच्चपन पर बे तकल्व फौकियत दी जा सके नहीं पाई जाती थी यानी जैसे कि बाजे बच्चे अब्तिदा में नहायत जकी और तबाः और अपने हमजोलियों में सबसे ज़्यादा तेज और होश्यार होते हैं और लगातार गोरो फिक्र से बतदरीज तरकी दी थी और इसी लिए उनकी लाइफ का आगाज मामूली आदमियों की जिन्दगी से कुछ ज़्यादा चमकदार मालूम नहीं होता लेकिन जिस कदर आगे बढ़ते जाएए उसी कदर उसमें ज्यादा अजमत पैदा होती जाती है यहां तक कि हीरों को मामूली आदमियों की सतह से बाला तरक कर देती है इसलिए बाज हुकमा की ये राय है कि महनत से आदमी जो चाहे सो हो सकता है सरसेयत को मुसमात मा बीबी ने जो एक कदीम खेर हुआ खादमा उनके घराने की थी पाला था इसलिए उनको मा बीबी से नहायत महबत थी वो पांच बरस के थे जब मा बीबी का इंतकाल हुआ उनका बयान है कि मुझे खूब याद है मा बीबी मरने से चंद घंटे पहले फालसे का शर्बत मुझे को पिला रही थी जब वो मर गई तो मुझे उसके मरने का नहायत रंज हुआ मेरी वालदा ने मुझे समझाया कि वो खुदा के पास गई है बहुत अच्छे मकान में रहती है बहुत से नौकर चाकर उसकी खिदमत करते है और उसकी बहुत आराम से गुजरती है तुम कुछ रंज मत करो मुझे को उनके कहने से पूरा यकीन था कि फिल वाके ऐसा ही है मुद्द तक हर जुमेरात को उसकी फातखा हुआ करती थी और किसी मोहताज को खाना दिया जाता था मुझे यकीन था कि ये सब खाना मा बीबी के पास पहुँच जाता है उसने मरते वक्त कहा कि मेरा तमाम जेवर सेयद का है मगर मेरी वालदा उसको खेरात में देना चाहती थी एक दिन उन्होंने मुझ से पूछा कि अगर तुम कहो तो ये गहना मा बीबी के पास भेज़ दू मैंने कहा हाँ भेज़ दू वालदा ने वो सब गहना मुखतलिफ तरह से खेरात में दे दिया बच्पन में सरसायत पर ना तो ऐसी गैद थी कि खेलने कूदने की बिलकूल बंदी हो और ना ऐसी आजादी थी कि जहां चाहें और जिनके साथ चाहें खेलते कूदते फिरें उनकी बड़ी खुशनसीबी ये थी कि खुद उनके मामू उनकी खाला और दीगर नजदी की रिश्टेदारों के 14-15 लड़के उनके हम उम्र थे जो आपस में खेलने कूदने के लिए काफी थे इसलिए उनको नौकरों और अजलाफों के बच्चों और अश्राफों के आवारा लड़कों से मिलने जुलने और उनके साथ खेलने का कभी मौका नहीं मिला उनके बुजर्गों ने ये इजाज़त दे रखी थी कि जिस खेल को तुम्हारा जी चाहे शौक से खेलो मगर किसी खेल को छुपा कर मत खेलो इसलिए सब लड़के जो खेल खेलते थे अपने बढ़ों के सामने खेलते थे उनके खेलों में कोई बात ऐसी नहोती थी जो अपने बुजर्गों के सामने ना कर सकी ख्वाजा फरीद की हवेली जिसमें वो और उनके हम उम्र लड़के रहते थे उसका चौक और उसकी च्छतें हर किस्म की भागदोर के खेलों के लिए काफी थी अगर्चे गीड़ियां खेलने को अश्राफ मायूब जानते थे मगर उनके बुजर्गों ने इजाज़त दे रखी थी कि आपस में सब भाई मिलकर गीड़ियां भी खेलो तो कुछ मजाहिका नहीं उनका बयान था कि बावजूद इस कदर आजादी के बच्पन में मुझे तनहा बाहर जाने की इजाज़त न थी जब मेरी वालदा ने अपने रहने की जुदा हवेली बनवाई और वहां आ रहीं तो बावजूद ये कि उस हवेली में और नाना सहाब की हवेली में सिर्फ एक सड़क दर्मयान थी जब कभी मैं उनकी हवेली में जाता तो एक आदमी मेरे साथ जाता इसलिए बच्पन में मुझे घर से बाहर जाने और आम सहबतों में बैटने या आवारा फिरने का बिलकुल इत्तिफाख नहीं हुआ सफ़ा बयालीस सरसेद लिखते हैं कि मेरे नाना सुबह का खाना अंदर जनाने में खाते थे एक चोड़ा चकला दस्तरखवान बिष्टा था बेटे बेटियां पोते पोतियां नवासे नवासियां और बेटों की बीवियां सब उनके साथ खाना खाते थे बच्चों के आगे खाली रकाबियां होती थी नाना साहब हर एक से पूछते थे कि कौन सी चीज़ खाओगे जो कुछ वो बताता वही चीज़ चम्चे में लेकर अपने हाथ से उसकी रकाबी में डालते थे तमाम बच्चे बहुत अदब और सफाई से उनके साथ खाना खाते थे सब को ख्याल रहता था कि कोई चीज़ गिरने न पाए हाथ खाने में ज्यादा ना भरे और निवाला चबाने की आवाज मूँ से ना निकले रात का खाना वो बाहर दीवान खाने में खाते थे जमाना हो जाता था मेरी वालदा और मेरी चोटी खाला खाना खिलाने आती थी हम सब लड़के उनके सामने बैठते थे हमको बड़ी मुश्किल पढ़ती थी किसी के पाउं का धबा सफेद चांदनी पर लग जाता था तो नहायत नाराज होते थे रोशनाई वगएरा का धबा किसी के कपड़े पर होता था तो उससे भी नाखुश होते थे शाम को चराख जलने के बाद उनके पोते और नवासे जो मकतब में पढ़ते थे और जिन में से एक मैं भी था उनको सबख सुनाने जाते थे जिसका सबख अच्छा याद होता उसको किसी किसम की उम्दा मिठाई मिलती और जिसको याद ना देते और घुलक देते गर्मी और बरसात के मौसम में अब भी दिल्ली के अकसर बाशिंदे से पहर को जमना पर जाकर पानी की सेर देखते हैं और तेरने वाले तेरते हैं मगर पचास बरस पहले महा अश्राफ तेरने वालों के बहुत दिल्चस्प जलसे होते थे सरसेयत कहते थे के मैंने और बड़े भाई ने अपने वालिद से तेरना सीखा था एक जमाना तो वो था कि एक तरफ दिल्ली के मशहूर तेराक मौलवी अलिमॉला का गोल होता था जिन में मिर्जा मुगल और मिर्जा तिफल बहुत सरबर आवरदा नामी थे और दोसरी तरफ हमारे वालिद के साथ सौ सवा सौ शागिर्दों का गिरो होता था ये सब एक साथ दरिया में कूदते थे और मजनू के टीले से शेख मुहम्मद की बाईं तक ये सारा गिरोह तेरता जाता था फिर जब हम दोनों भाई तेरना सीखते थे तो उस जमाने में भी तीस चालिस आदमी वालिद के साथ होते थे उन्ही दिनों में नवाब अकबर खां और चंद और रईस जादे भी तेरना सीखते थे जीनतलमसाजिद के पास नवाब एहमद बख्ष खां के बाग के नीचे जमना बहती थी वहां से तेरना शुरू होता था मगरिब के वक्त सब तेराक जीनतलमसाजिद में जमा हो जाते थे और मगरिब की नमाज जमाज से पढ़कर अपने अपने घर चले आते थे मैं उन जलसों में अकसर शरीक होता था तीर अंदाजी की सोबतें भी सरसेयत के मामू जैनलाबदीन खान के मकान पर होती थी वो कहते थे के मुझे अपने मामू और वालिद के शौक का वो जमाना जबके नहायत धूमधाम से तीर अंदाजी होती थी याद नहीं मगर जब दोबारा तीर अंदाजी का चल्चा हुआ वो बहुभी याद है उस जमाने में दरिया का जाना मौकुफ हो गया था जोहर की नमाज के बाद तीर अंदाजी शुरू होती थी नवाब फत्युल्ला बेख खां नवाब स्यद अजमत अल्ला खां नवाब इबराहीम अली खां और चंद शहजादे और रईस और शौकीन उस जलसे में शरीक होते थे नवाब शमसुद्दीन खां रईस फिरोजपूर जिरका जब दिल्ली में होते थे तो वो भी आते थे मैंने भी उसी जमाने में तीरंदाजी सीखी और मुझको खासी मश्क हो गई थी मुझे खूब याद है कि एक दफा मेरा निशाना जो तूदे में नहायत सफाई और खूबी से जाकर बैठा तो वालिद बहुत खुश हुए और कहा मशली की जाय को कौन तेर ना सिखाए ये जलसा बरसों तक रहा फिर मौकूफ हो गया मुझे पूर एक जाटों का गाउं है महा सरसायत के वालिद की कुछ मिल्क बतॐर माफी के थी अगर कभी फसल के मौके पर उनके वालिद मुझे जाते तो उनको भी अकसर अपने साथ ले जाते और एक हفता गाउं में रहते सरसेयत कहते थे के उस उम्र में गाउं में जाकर रहना जंगल में फिरना उम्दा दूद और दही और ताजा ताजा घी और जाटनियों के हाथ की पकी हुई बाजरे या मकई की रोटिया खाना नहायत ही मज़ा देता था सरसेयत के वालिद को अक्बर शह के जमाने में हर साल तारीख जलूस के जश्न पर पांच पार्चा और तीन रुकूम जवाहर का खिलत अता होता था मगर अखीर में जैसा के उपर जिक्र किया गया उन्होंने दर्बार का जाना कम कर दिया था और अपना खिलत सरसेयत को बावजूद ये कि उनकी उम्र कम थी दिलवाना शुरू कर दिया था सरसेयत कहते थे के एक बार खिलत मिलने की तारीख पर ऐसा इतिफाक हुआ के वालिद बहुत सवेरे उठकर किले चले गए और मैं बहुत दिन चड़े उठा हर चंद बहुत जल्द घोड़े पर सवार होकर वहां पहुँचा मगर फिर भी देर हो गई जब लाल पर्दे के करीब पहुँचा तो काइदे के मुवाफिक अवल दर्बार में जाकर आदाब बजा लाने का वक्त ही नहीं रहा था दारोगा ने कहा कि बस अब खिलत पहन कर एक ही दफ़ा दर्बार में जाना जब खिलत पहन कर मैंने दर्बार में जाना चाहा तो दर्बार बरखास्त हो चुका था और बादशाह तक्त पर से उठकर हवादार पर सवार हो चुके थे बादशाह ने मुझे देख वालिद से जो उस वक्त हवादार के पास ही थे कहा के तुम्हारा बेटा है उन्होंने कहा हुजूर का खानाजाद बादशाह चुपके हो रहे लोगों ने जाना कि बस अब महल में चले जाएंगे मक़र जब तस्वी खाने में पहुचे तो वहा ठहर गए तस्वी खाने में भी एक चबूतरा बना हुआ था जहां कभी-कभी दर्वार किया करते थे उस चबूतरे पर बैठ गए जवाहर खाने के दारोगा को किष्टि अजवाहर हाजिर करने का हुक्म हुआ मैं भी वहाँ पहुँच गया था बादशाह ने मुझे अपने सामने बुलाया और कमाल इनायत से मेरे दोनों हाथ पकड़ कर फरमाया के देर क्यों की? हाजरीन ने कहा अर्जगरो के तकसीर हुई मगर मैं चुपका खड़ा रहा जब हुजूर ने दोबारा पूछा तो मैंने अर्जगरो के सो गया था बादशाह मुस्कुराए और फरमाया बहुत सवेरे उठा करो और हाथ छोड़ दिये लोगों ने कहा आदाब बजा लाओ मैं आदाब बजा लाया बादशाह ने जबहरात की मामूली रखमें अपने हाथ से पहनाई मैंने नजर दी और बादशाह उठकर खासी डियोडी से महल में चले गए तमाम दर्बारी मेरे वालिद को बादशाह की इस इनायत पर मुबारक सलामत कहने लगे सफ़ा चवालीस सरसेयत कहते थे के उस जमाने मेरी अमर आठ नौ बरस की होगी तकरीबर उन्ही दिनों में राजा राम मोहन राए जो ब्रहमो समाज के बानी थे उनको अकबर बादशाह ने कलकत्ता से बुलाया था ताके इजाफा पेंशन बादशाही के लिए उनको लंदन भेजा जाए चुनाचा वो बादशाह की तरफ से लंदन भेजे गए और 1831 में वहाँ पहुँचे सरसेयत ने लंदन जाने से पहले उनको मतादे दफाद दरबारे शाही में देखा था सरसेयत कहते थे के मुझको अपनी बिस्मिल्ला की तकरीब बहुब याद है सह पहर का वक्त था और आदमी कसरस से जमा थे खसूसन हजरत शाह गुलाम अली साहब भी तश्रीफ रखते थे मुझको लाकर हजरत के सामने बिठा दिया गया मैं उस मजमे को देखकर हका बका सा हो गया मेरे सामने तख्ती रखी गई और गालिबन शाह साहब ही ने फरमाया कि पढ़ो बिस्मिल्ला रर्रह्मान रर्रहीम मैं कुछ ना बोला और हजरत साहब की तरफ देखता रहा उन्होंने उठा कर मुझे अपनी गोद में बिठा लिया और फरमाया कि हमारे पास बैठ कर पढ़ेंगे और अवल बिस्मिल्ला पढ़कर इक्रा की अवल आयतیں मालम यालम तक पढ़ी मैं भी उनके साथ साथ पढ़ता गया सर सेयद ने जब ये जिक्र किया तो बतौरे फक्र के अपना ये फार्सी शेर जो खास इसी मौके के लिए उन्होंने भी कहा था पढ़ा सर सेयद कहते थे के शाह साहब अपनी खानकाह से कभी नहीं उठते थे और किसी के हाँ नहीं जाते थे इल्ला माशालला सिर्फ मेरे वालिद पर जो गायत दर्जे की शफकत थी इसलिए कभी कभी हमारे घर कदम रंजा फरमाते थे बिस्मिल्ला होने के बाद सर सेयद ने कुरान मजीद पहना शुरू किया उनकी ननहाल में कदीम से कोई ना कोई उस्तानी नौकर रहती थी सर सेयद ने उस्तानी ही से जो एक अश्राफ घर की परदानशीन बीबी थी सारा कुरान नाजरा पढ़ा था वो कहते थे मेरा कुरान खत्म होने पर हदिये की मजलिस जो जनाने में होई थी वो इसकदर दिल्चस्प और अजीब थी कि फिर किसी ऐसी मजलिस में वो कहफियत मैंने नहीं देखी कुरान पढ़ने के बाद वो बाहर मकतब में पढ़ने लगे मौलवी हमीद الدین एक जी इल्म और बुजर्ग आदमी उनके नाना के यहां नौकर थे जन्होंने उनके मामू को पढ़ाया था उनसे मामूली किताबें करीमा, खालिक बारी, आमद नामा वगेरा पढ़ी जब मौलवी हमीद الدین का इंतकाल हो गया तो और लोग पढ़ाने पर नौकर होते रहे उन्होंने फार्सी में गुलिस्तां, बोस्तां और ऐसी ही एक आध और किताब से ज्यादा नहीं पढ़ा फिर अर्बी पढ़नी शुरू की मगर तालिबे इल्मों की तरह नहीं बलके नहायत बे परवाई और कम तवज्जही के साथ इसके बाद उनको अपने खांदानी इल्म यानि रियाजी पढ़ने का शौक हुआ जिसमें उनकी ननिहाल के लोग दिल्ली में अपना मिसल ना रखते थे उन्होंने अपने मामू नवाब जैनुल आबदीन खांद से हिसाब की मामूली दरसी किताबें तहरीर अकलिदस के चंद मकाले पढ़े उसी जमाने में तिब पढ़ने का शौक हो गया जो एहले इल्म और फार्सी दानी में नाम आवर थे जैसे सहबाई, गालिब और आजूर्दा वगयरा उनसे मिलने का और इल्मी मजलिसों में बैठने का अक्सर मौका मिलता रहा सफ़ह पैंतालीस मश्क लफजो मानी नाजरीन नाजर की जमा देखने वाले अक्तिसाब कस्ब करना, मेहनत करके हासिल करना नश्व नुमा तरकी, बढ़ोत्री जकी जहीन, तेज दिमाग वाला तबाः जिसकी तबियत में उपज हो सरीह इम्तियाज फर्क जो जाहिर हो, खुला हुआ फर्क कवा कुवतें, यहां सलाहियते मुराद है फिल वाके दरसल इजलाफों जल्फ की जमा, निचले तबके के लोग अश्राफों अश्राफ, शरीफ की जमा, आला खांदान वाले सर बर आवर्दा मौजिज, जिम्मेदार गोल भीर, हुजूम, बहुत से लोग मिलके बतौर मुआफी अता की हुई जमीन की मिलकियत मचली के जाए को तैरना कौन सिखाए? ये मशूर कहावत है, अपने आबाई काम से हर कोई वाकिफ होता है तक्सीर कोताही, कुसूर, गलती हक्का बक्का होना हैरान रह जाना, हैरत जदा बिस्मिल्लाह उस तक्रीब का नाम जिसमें बच्चों को कुरान पढ़ाने की अप्तिदा की जाती है अल्ला के नाम से शुरू इकरास मालम यालम गुरान मजीद की सूर अल्ख की अप्तिदाई पांच आयतें गुरान मजीद की ये आयतें सबसे पहले नाजिल हुई थी इल्ला माशाल्लाह मगर जो चाहा अल्लाने, मुराद कभी कभी गायत गर्ज, मतलब गुरान नाजिरा पढ़ना नाजिरा, गुरान शरीफ देख कर पढ़ना साल जुलूस किसी बादशा की तख्त नशीनी का साल सफ़ा च्छेहलेस गौर करने की बात नमबर एक हाली ने बायोग्रफी के तालुक से लिखा है कि इसका असल मकसद उस शख्त के अखलाक औ आदात और ख्यालात को पेश करना है जिसकी सवाने लिखी जा रही है इसके अलावा उस शख्त के खानदान का हाल जिसमें वो पैदा हुआ है और उस मौश्रे का हाल भी जिसमें उसने नशोनुमा पाई हो दरहकीकत ये सब मिलकर किसी भी शख्त के अखलाक औ आदात पर ऐसी रोशनी डालते हैं जिसके बाद किसी और सुबूत की जरूरत बाकी नहीं रहती इसलिए हाली ने सरसेयत की सवाने हयात जावेद में उनके खानदान का हाल तफसील से बयान किया है इस सबख के मताले से हम सरसेयत के बच्पन उनके एहबाब और रिष्टेदारों से मतारिफ होने के अलावा इस बाद से भी वाकिफ हो जाते हैं कि उन्हें हसूल इल्म का शौख किस तरह दहली के एहल इल्म की मजलिसों में ले जाया करता था सबख में लब्स साल जलूस आया है कोई बादशाद जिस साल तखत नशीन हुआ करता था उस साल को उसका साल जलूस कहते थे इसके अलावा उसके दोराने बादशाहत जब कोई वाकिफ किसी वक्त रूनुमा हुता था तो उस वाकिफ का हवाला उसके बादशाहत के उस साल से दिया जाता था यानि अगर किसी बादशा के तख्त नशीन होने के बारा साल के बाद कोई वाकिया रूनुमा हुआ है तो यही कहा जाता था कि ये वाकिया उसके बारवे साले जुलूस में रूनुमा हुआ था मश्क सवालों के जवाब लिखिए नमबर एक सरस्यत ने अपना बच्पन कैसे गुजारा नमबर दो सरस्यत के नाना के यहां दस्तरखवान के आदाब क्या थे नमबर तीन सरस्यत ने बच्पन में कौन कौन से खेल खेले नमबर चार सरस्यत को गाउं में जाकर रहना क्यूं पसंद था अमली काम नमबर एक, मा बीबी और सरसेयत के तालुख को अपने अलफाज में बयान कीजिए नमबर दो, इस मजमून में जिन किताबों के नाम आए हैं, उन्हें अपनी कौपी में लिखिए नवाए उर्दू, भाग दो, पेशकष, C.I.E.T., N.C.E.R.T., नई दिल्ली, भारत झालुब करिस्ट νावे that इस बजो कितागे सकताभार हैं commeeding